आज हमारे जो मेमान हैं, उनका नाम है पंकर्ज गुपता जी पंकर्ज गुपता जी कस्रम ओफिसर रह चुके हैं एक लंदे समय से फॉरेवर में जुड़े हुए हैं और फॉरेवर के एक सच्चे सिपाईी बने हुए हैं दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे प्रोग्राम नेट्वोग मार्केटिंग सक्सेस टॉक्स वे सुर्या सिनामि प्रोग में जुड़ेवर को मेरी दफ से हारदी कुपकामना है आप एक ऐसे व्यक्ति की सनरक्षन में अपने बिसनस को बिल करें हैं जिनको ना सिर्फ ओरेवर इंडिया जानती है ना सिर्फ ओरेवर ग्लोबल जानता है बलकि नेट्वर मार्केटिंग पड़े बड़े दिक्कत चानते हैं नेट्वर मार्केटिंग मतलब प्रियाय है सुर्य सिना आप अपने साथ इन पलों को बिताने का तुंकि ये कैसा पल है मेरे भी जो इन्वेक्ट मेरे जीवन में यादगार पल है आपका नेट्वर मार्केटिंग बिजनस में शुरुआत का एक बड़ा कारण रासर को कहते हैं कि आवश्यक्ता विश्कार की जन्दी आपको जानकर आश्यर रासर मेरे जीवन में बल्ब नाम की चीज मेरे कमरे मैं एर्थ स्टेंडर्ड में देखी थी था आपको पर इंस्पेक्टर की पोस्ट पर थे जी सर्थ तो जब तस्टम में थे आप एक इंस्पेक्टर की पोस्ट पर थे एक ऑफिसर रेंग में थे तो आपकी तो सेलरी अच्छी रही होगी फिर एक आप इंसान से तो आप पूचे ही थे मेरी साली करीब 85,000 पर महीन आती तो होता क्या सारी सौधे पर रहने के राद बंदयों क्या लगता है अरे यार मैं क्या लोगों से बात करूंगा मुझे का जरुत पड़ली लोगों से बात कबनेगी तो वो इगो नहीं आई सार इस वजह से एक्चली मेरे साथ सफलता कभी मेरे दिमाल में नी बैठी है वो हमेशा केते थे कि पंकेज भाई सक्सेज एक वो चीज है जो अपने साथ अपनी एक सोटैली बहन को लेका आती है उसका नाम है घमंड मैं बीस साल का पूरा इंजार करने के बाद नौकरी छोड़ने के लिए तयार हो चुका था तेखो से जैसा मैंने आप से का जौब एक ऐसी वरस्ता है जहां पर आप जॉप का उल्टा करो तो क्या होता है सार बोज बोज तो वो कही ना कहीं बोज तो होता है तर आपको कही इंडिविजिलिया भगश्पर पर कह ना हूँ आपके सामने जो अधिकारी वेठा है आपको वो बठाए तो बठाए नहीं तो ने मिठाए मैंने रेक्स मौन की कल्चर को देखा चार वहां पर क्या बढ़ी अ कल्चर है आप देखे हो तो यह रेक्स मौन के आप के बीन में जाहिए सामने रेक्समान बैठे हैं और अगर आप उनके केविन में तो आप खड़े निरा हो गजाए तो आप ने इतने अच्छे जॉब को चोड़ा जाहिए जो मैं रहकर करके मेरी सिंद्धी बदलता जा रहा था, लेकिन बहुत सारे लोगों से अच्छूता होता जारा था जितने चैलेंजिज्ज्स आपको आने वाले हैं आजकी डेट में जितने चैलेंज्ज्स मुझे आएं पूरे के पूरे 20 साल के कारियर में तो मुझे ये पता है कि sir, मेरी foundation में उतनी ही solid है, एक पुराणी कहा है, seeing is believing, मैं चुनौतियों पर आ रहा हूं sir, actually, मुट्रा चुनौतियों से रिलेट करूंगा, seeing is believing, लोग कहते हैं कि देखकर के विश्वास होता है, so he says, I totally disagree to it, he says, if you believe, you can see it, मैंने इसमेट किया sir, if you can see it, then others will believe it, तो पुरा स्टेटमेंट ऐसे है कि, if you believe, you can see it, and if you can see it, others will believe it, जब ये फॉरेवर के प्रोडेट कोस्ट्ली है, आपको सुनने को आया होगा, आपकी दिन के लोगोंने खहा होगा, तो आपने कैसे टैकल किया, और क्या आप मानते हैं कि फॉरेवर के प्रोडेट कोस् आपको समझना चाहिए इस तरह से, अगर आप शुगर खरीद हैं सब्सक्राइब करीब करीब 60 kg शुगर आ जाएगी, 935 रूपीज की 60 kg शुगर आ जाएगी उस समय, और आज 60 kg शुगर कितने की हैं सब्सक्राइब 2400 रूपीज, अलोवेर कितने का है सब्सक्राइब 1672 र बहुत सस्ता है सर, आप किसी भी network marketing company के बड़े से बड़े रीडर से बात कर ले ना, वो अपनी company की एक हजार बाते बताएगा लेकिद एक बात वो आपसे भी बुलेगा, सर आपके product का तोड़ नहीं है, marketing plan सर, हमारे जो marketing plan है सर, वो the best of the best marketing plan है, why I am saying this, because यतनी भी companies हैं, वो जादे से जादे 30-40% पैसा बाती हैं सर, फॉरेवर बिल्कुल भोग बजाकर के 70% पैसा बाती है, दुनिया में 100% business में से 70% business first year में फेल हो जाते हैं, अगर आपने कोई shop खोली, आप जैसे, हम अलाब 100 business खुले, तो 100 में 70 business पहले साल फेल हो जाते हैं, बच्चे कितर ने व 10% business, यानि बच्चे 30 में से 15 पर business हो हैं, वो अगले 2 साल के अंदर खतम हो जाते हैं, फिर बच्चे कितने रहे 15, मैं मेरे आंकले ही नहीं दे रहा सार, ये worldwide आंकले हैं, बच्चे 15 business तीन साल में आके BEP पर आते हैं, या ब्रेक इन प्राफिट नो प्रोफिट नो लॉस पर अनि करीब करीओ अगर मैं मैं थे मैं तो 1,600 बच्चों में से एक को मिलेगी, पर सेंटे निकालिया और बच्चे कौनते साथ सुनेंगे आप, उन में से 28,000 बच्चा था, पी एच्ड, सारी, पोस ग्रेजवेट्स, 3,000 बच्चा था, ग्रेजवेट्स, 3,700 बच्चा था, पी एच्ड ने भी अप्लाई किया रखा था, पर जोगब में रेशो कितना खराब है, तो 1,600 में से एक बच्चे को सफलता मिली, कितने फॉर्चुनेट हैं, एक ऐसे काम मैं जहां पर लोग कहते हैं, पर दस में से एक बंदा सफल हो जाता है, सही बात है, तो 1,600 में से एक बच्चा, और 10 में से एक बच्चा, एक बंदा, तो वियार इंविया सच प्रिले इस एक्चुली कि आज की डेट में हम बैस्ट ऑपॉर्चुनेटी के साथ, बैस्ट बिजनस के साथ, बैस्ट इंजस्टी के साथ असोशी देने जाएं क्या एक बर्ग में विय। लेएंड़ स्टी ओिले एक कि ऑजवर्च वियाğा कि विले इस एक बना स्टी आपॉर्च, पैस्ट असम spark talking, बैस्टी क Soup